Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे वाइटल साइन के बारे में। तो वाइटल साइन की वीडियोस जो है वो मेरे चैनल पर काफ़ी वीडियोस जो है वो अपलोडेड है ऑलरेडी, लेकिन आज की जो वीडियो रहने वाली है कुछ डिफरेंट रहने वाली है। तो वाइटल साइन तो पहले सबसे पहले हम नॉर्मल वाइटल साइन जानेंगे, उसके बाद उससे रिलेटेड कुछ मेडिकल टर्म्स हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं और जब आप स्टडी करते हैं तो ये सारी टर्म्स जो है आप अपने बुक्स में भी पढ़ते हैं और जब आप जॉब करने के लिए जाएंगे तो यही टर्म्स ही आप यूज़ करेंगे पेशेंट के लिए वाइटल साइन के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो वाइटल साइन होते हैं वो कितने होते हैं। वैसे तो हमारे जो वाइटल साइन है वो फाइव होते हैं, जिसमें ब्लड प्रेशर होता है, heart rate, respiration, temperature and pain, और यहाँ पर एक और ऐड किया हुआ है ऑक्सीजन। तो सभी के बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम स्क्रीन को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले हम नोट डाउन करते हैं वाइटल साइन में ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर जो है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक में नोट करते हैं हम। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो नॉर्मल होना चाहिए वो 120 एम एम एच जी होना चाहिए और डायस्टोलिक प्रेशर जो है वो 80 एम एम एच जी होना चाहिए। अब यहाँ पर इससे रिलेटेड टर्म्स जो यूज़ की जाती हैं hypotension एंड hypertension. तो जब भी कोई पेशेंट होता है हम नोट डाउन करते हैं उसकी फाइल में कि पेशेंट को hypotension की कंडीशन है या फिर hypertension की कंडीशन है। ये कब नोट करेंगे? Hypotension means low blood pressure, यानी कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना है 120 बाई एटी एम एम एच जी, ये नॉर्मल होगा। अगर इससे कम हो जाता है ब्लड प्रेशर तो वो क्या होगा, हमारा hypotension कंडीशन होगी पेशेंट की, यानी कि पेशेंट का जो ब्लड प्रेशर है वो लो है, पेशेंट hypotension में है। नेक्स्ट टर्म है इसमें hypertension. Hypertension means high blood pressure. अगर ब्लड प्रेशर 120 बाई 80 से ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, 140 या फिर 140 90 हो जाता है, तो यानी कि नॉर्मल से अगर वो ज़्यादा है तो पेशेंट की कंडीशन क्या है, hypertension कंडीशन है, यानी कि पेशेंट का ब्लड प्रेशर जो है वो हाई है। सेकेंड टर्म आती है हमारी हार्ट रेट, जिसे हम शॉर्ट में एच आर भी बोलते हैं और ब्लड प्रेशर को हम बी पी बोलते हैं। तो एच आर कितना होना चाहिए, 60 टू 100 बीट पर मिनट। और इसमें टर्म यूज़ की जाती है breadycardia और tachycardia. breadycardia मीन्स जब हार्ट रेट जो है हमारी वो 60 से कम हो जाती है, यानी कि हार्ट रेट जो है जब कम होगी उस कंडीशन को हम breadycardia बोलेंगे। और अगर हार्ट रेट 100 से ज़्यादा हो जाती है तो उसे हम tachycardia बोलते हैं, ठीक है, उस कंडीशन को। तो जब भी पेशेंट को जब पेशेंट को हार्ट प्रॉब्लम होती है और उनका हार्ट रेट कम हो रहा है तो हम बोलते हैं कि पेशेंट की breadycardia कंडीशन हो रही है। अगर ज़्यादा हो जाती है तो हम उन्हें बोलते हैं कि tachycardia की कंडीशन है पेशेंट की। तो ये टर्म्स जो है यूज़ की जाती है, ना कि हम हार्ट रेट पर जाते हैं, तो हम ये टर्म्स जो है वो हॉस्पिटल्स में यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट आता है हमारा रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन यानी कि आरआर कितना होना चाहिए नॉर्मल 12 टू 20 ब्रीथ ब्रीथ मिनट, यानी कि 12 टू 20 मिनट जो है वो ब्रीथ पर मिनट होना चाहिए। तो यहाँ पर भी दो टर्म यूज़ कर की जाती हैं, ब्रेडिपीनिया एंड tachypnea. डिफरेंस याद रखिएगा, हार्ट रेट में हमारा tachycardia, कार्डिया मीन्स क्या होता है हार्ट, तो हमेशा breadycardia और tachycardia. और रेस्पिरेशन में क्या आ रहा है, ब्रेडिपीनिया और tachypnea. तो यहाँ पर रेस्पिरेशन जो है नॉर्मल 12 से 20 होनी चाहिए ब्रीथ पर मिनट। और ब्रेडिपीनिया कब होगा, जब हार्ट रेट, ठीक है, यानी कि रेस्पिरेशन रेट जो है वो 12 ब्रीथ पर मिनट से कम हो रहा है, यानी कि पेशेंट जो है वो 12 ब्रीथ पर मिनट भी कम ले रहा है, तो उसे ब्रेडिपीनिया की कंडीशन हो रही है। और tachypnea कब होगा पेशेंट को, जब वो 20 से ज़्यादा, 20 से ज़्यादा ब्रीथ जो है पर मिनट ले रहा है, तो उसे tachypnea की कंडीशन हो सकती है। नेक्स्ट आता है हमारा टेम्परेचर, टी से टेम्परेचर। तो नॉर्मल कंडीशन कितनी होनी चाहिए, 97.8 से लेकर के 99 डिग्री फ़ारेनहाइट जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर माना जाता है। अगर फ़ारेनहाइट में लिखते हैं तो आप 97.8 लिखेंगे, और अगर आप सेल्सियस में लिख रहे हैं तो 36.5 या फिर 37.2 डिग्री सेल्सियस जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर नोट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर टेम्परेचर में भी दो कंडीशन होती हैं, हाइपर हाइपोथर्मिया एंड हाइपरथर्मिया। हाइपोथर्मिया क्या होगा, हाइपो मीन्स कम और हाइपर मीन्स ज़्यादा। हाइपो यानी कि जब टेम्परेचर नॉर्मल से कम हो जाता है, नॉर्मल कितना था 97.8, तो अगर हाइपोथर्मिया की कंडीशन कब होगी, जब 97 से कम टेम्परेचर आएगा, यानी कि यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है ग्रीन कलर में देखिए 95 डिग्री फ़ारेनहाइट हो रहा है, यानी कि 35 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर हो रहा है पेशेंट को, तो पेशेंट को कंडीशन हो रही है हाइपरथर्मिया की। हाइपरथर्मिया कब होगा, यानी कि हाइपर मीन्स ज़्यादा, हाइपर ज़्यादा हो रहा है, यानी कि पेशेंट को अगर 99.99 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा पेशेंट को टेम्परेचर है, 40 से भी ज़्यादा हो रहा है, यानी कि 104 डिग्री फ़ारेनहाइट हो रहा है, तो उसे हम कंडीशन, उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरथर्मिया। नेक्स्ट आता है हमारा ऑक्सीजन, O2, ठीक है जी, शॉर्ट में हम इसे O2 बोलते हैं। ऑक्सीजन जो है नॉर्मल पर्सन की, हेल्दी पर्सन की, वो 95 टू 100 परसेंट जो है वो रहती है। और यहाँ पर कंडीशन होती है हमारी लो ऑक्सीजन लेवल, अगर 95 से कम आती है, 85, 80 आती है, तो हम उन्हें हाइपोक्सिया की कंडीशन पेशेंट को हम बोलते हैं कि पेशेंट को हाइपोक्सिया, सॉरी hypoxima हुआ है पेशेंट को, क्योंकि ऑक्सीजन लेवल कम है।
लास्ट टर्म आती है हमारी pain. Pain is a subjective data given to you by the patient. Subjective data दिया जाता है। सब्जेक्टिव डाटा क्या होता है? जब पेशेंट अपनी कंडीशन जो है वो डॉक्टर या फिर नर्स को बताता है तो उसे हम उसे सब्जेक्टिव डाटा बोलते हैं। कंडीशन यानी कि जो भी पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही है, कोई डिजीज़ कंडीशन हो रही है, जब वो अपनी डिजीज़ कंडीशन एक्सप्लेन करता है डॉक्टर को या नर्स को तो उसे हम सब्जेक्टिव डाटा बोलते हैं। तो यहाँ पर टर्म्स जो है वो यूज़ की जाती हैं या फिर पेन हम कैसे मेजर करते हैं, can be measure in the various different ways. Different different तरीके से हम पेन को जो है वो मेजर करते हैं। The numerical scale and Wong Baker's faces और द वर्बल रेटिंग, ठीक है। तो यहाँ पर तीन तरह से हम पेन का जो है वो मेजर कर सकते हैं। न्यूमेरिकल स्केल में यानी कि नंबर दे करके पेशेंट के पेन के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसे नंबर दे सकते हैं वन टू थ्री फोर टेन तक स्केल होगा, तो उसके अकॉर्डिंग जो है जितना पेन होगा, माइल्ड होगा तो हम उसे वन मार्क्स दे सकते हैं, अगर माइल्ड से थोड़ा ज़्यादा है तो टू दे सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा है अनटॉलरेबल पेन हो रहा है पेशेंट को तो हम नाइन या फिर टेन जो है न्यूमेरिकल स्केल दे सकते हैं। नेक्स्ट आता है फेसेस, यानी कि जो आपने इमोजीज आपने देखे होंगे, आप व्हाट्सएप पे भी यूज़ करते होंगे, तो ये इमोजीज भी दे सकते हैं। अगर पेशेंट को बहुत ही माइल्ड सा पेन हो रहा है तो हम उसको सैड वाला दे सकते हैं। इसी तरह से जो है अलग अलग अगर आप सर्च करते हैं गूगल पे, आप सर्च कीजिएगा पेन के कैसे कैसे इमोजीज होते हैं, ठीक है, वोंग बैंकर फेसेस होते हैं, वो कि, किस तरह से दिखाई देते हैं। उसके बाद आता है वर्बल रेटिंग, यानी कि जब वो जो पेशेंट बता रहा है उसके अकॉर्डिंग भी, यानी कि माइल्ड है, मॉडरेट है या फिर इंटेंसिव हो रहा है पेशेंट को, तो इस तरह से वर्बल रेटिंग भी हम दे सकते हैं। तो इस तरह से पेन का जो है वो स्केल मेजर किया जाता है। तो ये हमारे वाइटल साइन होते हैं और इससे रिलेटेड जो टर्म्स हैं वो ही हम यूज़ करते हैं हमेशा। आप ये टर्म्स को याद रखिएगा। तो कभी भी हम फाइल में इस तरह से हार्ट रेट ऐसे नहीं लिखते हम, जब भी बात करेंगे, आप डॉक्टर से भी बात करेंगे तो इसी इन्हीं टर्म्स के अकॉर्डिंग हम बात करते हैं। तो ये था वाइटल साइन के से रिलेटेड सभी चीज़ें जो मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छी लगी हो तो। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.